दोस्तों हमारे पास ये गियर मोटर है इससे हम फिरी इनर्जी बनाएंगे और देखेंगे कि ये मोटर कितने बॉल्टेज तग निकाल सकती है दोस्तों हमारे पास ये मल्टी मेटर है मल्टी मेटर के तारों को मोटर से जोड़ देते ही यह हमारे पास हेंडल है इसे घुमाने के लिए इसे हम घियर की साब्त में लगा देती है आप देख सकते हो यह गियर मोटर है तीन वोल्टेज की आसपास देखा लए है अब दोस्तों इस मोटर को देखेंगे कि इस गियर मोटर से यह मोटर घूम पाईगी या नहीं तो मोटर की तारों को आपस में जोड देते ही और इस गियर मोटर को घूमाते ही तो दोस्तों देख सकते हो यह मोटर भी हमारी घूम रही है अब इसकी इस वीडियो आप देख सकते हो